जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। तो भाई बात ऐसी है कि प्राइवेटाइजेशन की मुझे ऐसा लगता है शुरुआत हो चुकी है। खबर निकल कर ये आ रही है कि Tata Sons ने बिड जीत ली है Air India को खरीदने के लिए Spicejet के चेयरमैन अजय सिंह को हराकर। इस बात का फॉर्मल अनाउंसमेंट मेरे ख्याल से होना बाकी है। अभी जिस पॉइंट पर मैं ये न्यूज़ बना रहा हूँ, मीडिया में रिपोर्ट्स आ चुकी हैं कि Tata Sons ने ये बिड जीत ली है। तो अब इसको लेकर विपक्ष जो जिसकी काफ़ी मजबूरी बन चुकी है सरकार की पूरे समय आलोचना करते रहना, अब वो हो सकता है एक बार फिर से ये मुद्दा उठाएगा कि देखिए देश को बेचने की शुरुआत हो चुकी है। जब देश को बेचने की शुरुआत की बात होगी तो बहुत हद तक पॉसिबिलिटी है कि वो ये भी बोल दें कि भैया टाटा जो है वो तो संघी है, क्योंकि आज की डेट में अगर भाजपा से जुड़ा हुआ कोई भी, भाजपा से जुड़ा हुआ तो नहीं कहना चाहिए, भाजपा को या तो सपोर्ट कर रहा हो या भाजपा का साथ दे रहा होता, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होता है उसको कहीं ना कहीं संघी कह दिया जाता है। और संघी शब्द जो कि अपने आप में एक बहुत अच्छा शब्द है, उसको एक गाली की तरह प्रयोग किया जाने लगा है। जैसे कि जय श्री राम को एक वॉर क्राई बना दिया गया है, उसी तरीके से संघी शब्द का भी यही इस्तेमाल होने लगा है। लेकिन एक तरफ आप ये भी देखेंगे कि Air India के बिकने की या Air India के Tata Sons के हाथ में जाने की ज़्यादा चर्चाएं नहीं होगी, क्योंकि ये बात भली भांति एक एक पढ़ा लिखा इंसान जो कि थोड़ा बहुत भी आज की डेट से अपडेटेड रहता है, उसको ये बात का पता होगा कि जो Air India है वो पिछले काफ़ी समय से लॉस में चल रही है। और ऐसे समय में जब Air India लॉस में चल रही है, उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को उसको ऑपरेट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा था, क्योंकि एज अ टैक्स पेयर अगर मैं टैक्स पे कर रहा हूँ और वो टैक्स जा रहा है किसको चलाने में, Air India को चलाने में, जो कि ऑलरेडी लॉस में चल रही है, तो वो मेरा पैसा कहीं ना कहीं वेस्ट हो रहा है। तो एज अ टैक्स पेयर ये मेरे लिए सही बात नहीं है। और अगर आप टैक्स नहीं देते हो तो आप बिल्कुल कुछ भी बोल सकते हो कि भैया हमारा देश बिक रहा है, इसमें हम कुछ नहीं कह सकते। तो ऐसा सिर्फ आ, मैं कहूँगा Air India के साथ नहीं है, ऐसा कई सारी चीज़ों के साथ है। जैसे हमारे डिफेंस फोर्सेस के पास में काफ़ी सारी ज़मीन है, रेलवेज़ के पास में काफ़ी सारी ज़मीन है, इन चीज़ों को प्राइवेटाइज करने का चल रहा है। तो इन ज़मीनों को लिक्विडेट करके गवर्नमेंट के पास जो पैसा आएगा उस पैसे को आप और भी ज़्यादा डेवलपमेंट में खर्च कर सकते हो। ये बात हर एक इंसान को समझनी पड़ेगी। आप एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि आपके पास एक प्लॉट है, मान लीजिए कि आपके पास है, भैया आपको पता है महंगाई बहुत ज़्यादा, आप खरीद नहीं सकते, फिर भी हम मान लेते हैं भाई थोड़ी देर के लिए अच्छा लगेगा कि हमारे पास एक प्लॉट है। अब उस प्लॉट को हमने क्या किया, रखा हुआ है। अब रखे रखे प्लॉट अंडा तो देगा नहीं, आप क्या करोगे, आप उसको या तो लीज पे दोगे या फिर आप उसको बेच दोगे। बेचने का मतलब क्या हो गया भैया कि आपने अपनी तरफ से उसको नक्की कर दिया कि भैया अब हमें उससे कुछ मतलब नहीं। लीज पे देने का क्या मतलब होता है कि आपने 10 साल, 15 साल, 20 साल, 25 साल के लिए आपने वो प्लॉट किसी एक को दे दिया कि भैया अब तुम इसके ऊपर जो करना तुम करो धंधा, 25 साल के बाद अपन या तो री नेगोशिएट करेंगे या फिर हम वो प्लॉट आपसे वापस ले लेंगे। ऐसा करने से क्या हुआ कि वो जो प्लॉट है अब वो आपको कुछ पैसे कमा के दे रहा है, वो अंडे की तरह पड़ा नहीं हुआ है, लेकिन उस पर आप कुछ नहीं कर रहे हो। भाई आप तो सरकार हुए इस प्लॉट के लिए, अगर उस प्लॉट पे आप कुछ नहीं कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आप उस प्लॉट के साथ धोखा कर रहे हो उसको लीज पे देकर। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर कोई ज़मीन का टुकड़ा रखे रखे अंडा नहीं दे रहा है और उसको किसी को लीज पे देने से आपके पास पैसा आ रहा है तो आप खुद के डेवलपमेंट में उस पैसे को लगा सकते हो।
ठीक ऐसा ही गवर्नमेंट भी करने की कोशिश कर रही है। अगर उनके पास मतलब बल्क में अमाउंट आता है, और बल्क में अमाउंट ऐसा नहीं है कि उनको बेच दिया एक बार का एक सिंगल अमाउंट आ गया और बात खत्म, नहीं, इससे एनुअल रेवेन्यू भी सरकार का बढ़ने वाला है, क्योंकि सरकार ऐसा नहीं है कि पूरा हंड्रेड परसेंट खत्म कर देगी, ऐसा कभी नहीं होगा। तो सरकार का एनुअल रेवेन्यू बढ़ेगा, प्लस जो सरकार को अपना दिमाग लगाना पड़ता है, आप खुद देखोगे, आप में से कई लोग मुझसे एग्री भी करेंगे कि जो मेट्रो का जो पूरा नेटवर्क होता है, चाहे मुंबई की बात, मैंने मुंबई में देखा है, वहाँ पर रिलायंस ऑपरेट करता है मेट्रो को, तो आप उसका ऑपरेशन देख लो और आप जो लोकल रहती है उसका ऑपरेशन देख लो, आपको ज़मीन आसमान का अंतर दिख जाएगा, लेकिन किराए में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता। ऐसा क्यों होता है? जबकि प्राइवेट कंपनियां भी वही काम कर रही हैं और सरकारी एजेंसी भी वही काम कर रही होती है, लेकिन सरकारी एजेंसी में आपको मानना पड़ेगा लोगों में थोड़ी बहुत तो काम चोरी रहती है। तो ऐसे में साफ़ सफाई हो गया, मैनेजमेंट हो गया, इन सब चीज़ों की तरफ लोग ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। वहीं प्राइवेट सेक्टर में इन सभी चीज़ों की तरफ ध्यान दिया जाता है, क्योंकि इन दी एंड उनको अगर गवर्नमेंट को पैसा देना है, लोगों को सैलरी देना है, तो उनको प्रॉफिट बनाना ही पड़ेगा। मतलब प्रॉफिट बनाना उनके लिए एक बहुत बड़ी मजबूरी हो जाती है। और बस इसी चीज़ का फ़ायदा कौन उठाता है? प्राइवेट सेक्टर। और गवर्नमेंट भी इसी चीज़ का फ़ायदा उठाना चाहता है कि भैया हमको मान लीजिए Air India अभी तो जो कि फ़ायदा उठा नहीं रही है, हो सकता है कि कल को प्रॉफिट कमा भी ले पाँच साल, दस साल, बीस साल, पच्चीस साल में। दो हज़ार अठारह में भी बाकायदा इसकी बिड करने की कोशिश करी गई थी, लेकिन हो नहीं पाया था, अब हो गया है। तो अगर गवर्नमेंट आज इसको किसी को देकर उनसे पैसे कमा सकती है तो उसमें बुरा क्या है भाई? उस पैसे को मतलब एट the end tax payer के डेवलपमेंट में ही तो खर्च होगा ना। मतलब आप आज की डेट में हमारे हाईवेज देख लीजिए, क्यों अच्छे बन रहे हैं? कहीं ना कहीं हमारा और आपका पैसा ही है जो कि वहाँ पर जाके लग रहा है। और ये जो काम हो रहा है नितिन गडकरी के जो डिपार्टमेंट है उसके अंडर में, कहीं ना कहीं वो लोग भी इसको प्राइवेट ठेकों को ही दे रहे हैं कि भैया आप लोग हमें काम करके दो। गवर्नमेंट ऑफिशियल्स वहाँ काम करने जाएंगे तो फिर आप जानते ही हो क्या होगा। मतलब आज हमारे शहर में आप सड़कों पे निकल जाओ, अभी हम कुछ दिनों पहले हमने एक व्लॉग बनाया था जिसमें कि हम बाहर निकले थे, तो मतलब हमें ऐसा लग रहा था कि हम ऊँट की सवारी कर रहे हैं। <laughs> नो ऑफेंस, लेकिन ऐसा है, ठीक है। तो दूसरी चीज़, आप कई बार आपने देखा होगा कि प्राइवेट सेक्टर में लोगों की तनख्वाह रहती है एक लाख, सवा लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, ढाई लाख तक सैलरी रहती है। जबकि सरकारी में अगर हम देखेंगे तो जो सिर्फ टॉप के ऑफिसर्स रहते हैं उनकी ही सैलरी ऐसी रहती है। तो ऐसे में लोगों की पर कैपिटा इनकम बढ़ेगी, सैलरी बढ़ेगी। प्राइवेट सेक्टर में लोगों को जब काम करते हैं तो उनको काम करना पड़ता है, ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। पर क्या है, विपक्ष के साथ बहुत बड़ी मजबूरी है कि उनको जनता को इस बात को कहकर डराना होगा कि भैया जो मौजूदा सरकार है वो देश को बेच रही है, जबकि ऐसा नहीं है कि ये चीज़ें कोई पहली बार हो रही हैं, ये चीज़ें इनके समय में भी काफ़ी बार हो चुकी हैं और ये कोई नई बात नहीं है हमारे देश के लिए। इसके साथ और भी कई सारी चीज़ें हैं भाई, टैक्स पेयर्स के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, जैसे कि पैसा जो है वो इनको मिलेगा हमारी गवर्नमेंट को। इसके अलावा ज़मीन का लिक्विडेशन, प्राइवेटाइजेशन, सैलरी बढ़ेगी। अच्छा, एक चीज़ और जो लोग बार बार बोलते हैं कि भैया जो हमारे देश के पूंजीपति हैं वो लोग पैसा लेकर भाग जाएंगे, है ना, कि पूंजीपति अमीर होते जाएंगे, अमीर अमीर हो रहा है, गरीब गरीब हो रहा है। अब आप टाटा की हम बात करते हैं, टाटा दुनिया की सातवीं सबसे बड़ी कंपनी है, काफ़ी बड़ा मार्केट कैप है, इवन टीसीएस ही पाकिस्तान से कई गुना आगे है, तो हम टाटा की तो खैर बात ही छोड़ दें।
तो ऐसे में टाटा एक ऐसा स्टार्टअप है जो कि कई सौ सालों से भारत में, कई सौ तो नहीं है हाँ, लेकिन सौ से दो सौ साल के बीच से भारत में ऑपरेट कर रहा है। मैं इसको स्टार्टअप इसलिए कहूँगा क्योंकि एक ऑर्गेनाइज मतलब एक बिजनेस ही है, तो हम इसको स्टार्टअप कह सकते हैं। तो क्या ये लोग भाग गए पैसा लेकर? नहीं, बल्कि इन लोगों ने जो चीज़ें खड़ी करी हैं भारत में, उससे भारतीय लोगों को ही कहीं ना कहीं रोज़गार मिल रहा है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर हम बात करते हैं किसकी, रिलायंस की बात करते हैं, रिलायंस भी कहीं ना कहीं यही कर रहा है। आप रिलायंस इंडस्ट्रीज में देखिए कितने लोग आज की डेट में जॉब कर रहे हैं भाई। और सबसे बड़ा एग्जाम्पल मैं यहाँ पर ले लूँगा जियो का। बीएसएनएल हम लोगों ने खूब यूज़ किया, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपके घर में एक भी मेंबर ऐसा ना हो जिसने कि बीएसएनएल का उपयोग ना किया हो। सरकारी सिम थी, आप बताइए कि उसके नेटवर्क से आप कितना संतुष्ट थे भाई? कहीं ना कहीं जाकर बीएसएनएल ने किसी ना किसी को किसी प्रकार का दुख ज़रूर दिया है। हाँ, कुछ रिमोट एरिया ज़रूर ऐसे थे जहाँ पर कि सिर्फ और सिर्फ बीएसएनएल ही चलता था, उसके अलावा कुछ नहीं चलता था। अपार्ट फ्रॉम दैट हम डेटा की बात करें, एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन, ये सभी कंपनियाँ ऑपरेशन में थी। डेटा का हमको क्या पैसा देना पड़ता था, भले ही वो थ्री जी हो, मतलब मेरे को जहाँ तक ध्यान है मैंने दो सौ ढाई सौ रुपये पर जीबी तक दिया है एक जीबी का, जो कि आजकल हम लोग यूं उड़ा देते हैं। तो ये सब चीज़ें क्या है, जियो के आने के बाद से एकदम से क्यों बदल गई, क्यों एयरटेल और इनको दिक्कत होने लगी? क्योंकि जियो ने क्या किया, जियो ने पॉसिबिलिटीज़ क्रिएट करी, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया और इस तरीके से फोर जी को इंट्रोड्यूस किया कि पब्लिक को जेब पे वो काफ़ी हल्का लगा। हाँ, उन्होंने फ्री में देकर आदत डाली, लेकिन आज की डेट से अगर आप कंपेयर करेंगे, आपको अगर डेढ़ सौ से दो सौ रुपये का पर महीने का रिचार्ज पड़ रहा है, जिसमें कि आप बढ़िया तरीके से मोबाइल चलाते हो इंटरनेट के साथ, इंटरनेट कनेक्टिविटी तक सुधर गई है, नहीं तो आज की डेट में जो वर्क फ्रॉम होम चल रहा है ना, ये फेल हो जाता। कैसे हो पाया? जब तक आप उसमें जाकर ये नहीं करोगे कि यार देखिए, मोनोपोली के मैं साफ खिलाफ हूँ, मोनोपोली नहीं होना चाहिए। वो जो चीज़ अभी इस समय टेलीकॉम में होती जा रही है कि भाई जियो की कहीं ना कहीं मोनोपोली होती जा रही है, लेकिन आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा कि गलती भारती एयरटेल और इन सब की भी है कि भैया आपने इंफ्रास्ट्रक्चर क्यों तैयार नहीं किया सही तरीके से, और क्यों ये कंडीशन आ गई कि वोडाफोन आइडिया के बंद होने की कगार आ रही है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि प्राइवेटाइजेशन से जुड़ी हुई हैं। ऐसे में Air India का टाटा के हाथ में जाना मुझे तो बहुत सही लगता है। और रेलवे भी अगर प्राइवेट होकर अपनी क्वालिटी में सुधार कर पाते हैं, तो जो हम कंप्लेंट करते हैं ना कि भैया गंदगी है, रेलवे साफ नहीं रहते, टॉयलेट ख़राब रहते हैं, प्लेटफॉर्म पे ये दिक्कत है, अगर प्राइवेटाइजेशन से ये सब चीज़ें दूर होती हैं तो फिर समस्या क्या है? समस्या उन लोगों को होगी असल में कि जो लोग बिल्कुल एकदम सोच के बैठे हो ना, ये सरकारी नौकरी लग गई अब तो हमें ठप्पे से खाना है, समस्या उन लोगों के लिए होगी। अब आपका क्या कहना है इस बारे में मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।